इस्राइल गाजा जंग में अमेरिका और बिटे जहां इस्राइल के समर्थन में हैं वहीं यमन के हूती विद्रोही गाजा और हमास का समर्थन कर रहे हैं यही वज़ा है कि हूती विद्रोही अपने नियंत्रन वाले इलाके से निकलने वाले व्यापारिक जहाजों को निशाना बना रहे हैं। कि उनकी सेना ने यमन के सशस्त्र बलो यानि हूती विद्रोहीं के खलाफ हवाई हमले किये हैं। विबिन मेडिया रिपोर्ट्स में कई अमेरिके अधिकारियों के हवाले से ये भी दावा किया गया कि यमन के एक बड़े क्षित्र में रडार सिस्टम, जोन, क्रूज और बेलेस्टिक मिसाइलों के स्टोरिज वाले ठिकानों और लॉंच साइट्स को निशाना बनाया पर बाइडन ने कहा कि ये टार्गेटिट हमले साफ संदेश हैं कि अमेरिका और हमारे अन्य साज़ेदार अपने कर्मियों पर हमले बरदाश नहीं करेंगे और सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्गों में से एक लाल सागर से होने वाली आवाजाही को खत्रे में नह अन्य बार जहाज रोधी बैलेस्टिक मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया अमेरिका और बिटिश हमलों के तुरंत बाद यमन की सना सरकार में उप विदेश मंतरी हुसैन अल-अजी ने चेताउनी दी कि अमेरिका और बिटिन को अपनी इस भयानक आक्रामक्ता के लिए भार रहना चाहिएगा पर चिंता अब्रेक्ट की है इधर युक्रेन के साथ युद कर रहे रूस ने भी यमन पर हुए हमलों को लेकर 12 जन्वरी को स्युक्त राश्य सुरक्षा परशद यानी UNSC की आपात कालिन बैठक का अनुरोध किया है झालए अनुर्ण पर रह युद का अनुर्ण झालए वालवन सुर्ण सुर्ण चाहिएगचिस रहने बैठक किया है